चीन की अब गुम हो गई है सिट्टी पिट्टी। भारत के आगे अब बोलने की नहीं करता हिमाकत। भारत की तैयारी से चीन की हो गई है हवा टाइट। अब की बोला तो नहीं बचेगी कोई भी साइट। गलवान संघर्ष ने बदल दी है पूरी तस्वीर। अब भारतीय सीमा पर आँख उठाई तो देंगे चीर। चालबाज चीन भी जान गया है अपनी हद। भारत के आगे छोटा पड़ गया है उसका कद। दोस्तों, जो चीन कभी भारत को आँखें दिखाता था, अपनी ताकत से उसे डराता था, उसकी सीमा पर कब्जा करना चाहता था, आज उस चीन की भारत के सामने बोलने से फटती है। भारत की मजबूत किलेबंदी ने उसे बता दिया है कि हिंदुस्तान को कमजोर समझना उसकी सबसे बड़ी भूल थी और आगे गलवान जैसी कोई भी हिमाकत उसे भारी पड़ सकती है। लिहाजा अब वो सीमा विवाद के मुद्दे को बातचीत के जरिए सुलझाने पर जोर देता है। भारत के आगे बातचीत के लिए गिड़गिड़ाता है, लेकिन इस बातचीत की आड़ में वो सीमा पर अपने को मजबूत करने में जुटा हुआ है, क्योंकि उसे डर है कि अगर दोबारा सीमा पर कहीं विवाद हुआ तो उसके लेने के देने न पड़ जाएँ। लिहाजा वो सीमा पर आधुनिक ढांचा तैयार कर रहा है। चालबाज चीन की मंशा को भांपते हुए ही भारत भी अपनी किलेबंदी मजबूत कर रहा है। सीमा तक पहुँचाने के लिए सड़कों और सुरंगों का जाल बिछा रहा है। सेना को आधुनिक हथियारों से लैस कर रहा है। टैंकों के साथ जंगी जहाज, लड़ाकू हेलीकॉप्टर सीमा पर तैनात किए जा रहे हैं। सीमा पर सैनिकों की संख्या में भी इजाफा किया जा रहा है, जिससे जरूरत पड़ने पर ड्रैगन के दांत तोड़े जा सके, उसकी हरकत का माकूल जवाब दिया जा सके। दोस्तों, भारत की इस तैयारी को देखकर कई सवाल खड़े होते हैं। पहला सवाल, गलवान संघर्ष के बाद कितना मजबूत हुआ भारत? दूसरा सवाल, चीन को जवाब देने के लिए क्या तैयारी है? तीसरा सवाल, मोदी ने सीमा पर कौन-कौन से हथियार लगा दिए हैं? चौथा सवाल, नई-नई तकनीक कहाँ तक पहुँच गई है? पांचवा सवाल, सेना को मजबूत करने के लिए क्या-क्या किया जा रहा है? छठा सवाल, अंतर्राष्ट्रीय रणनीति में चीन को कैसे पीछे करने लगा है भारत?
दोस्तों, ये सारे सवाल इसलिए खड़े हो रहे हैं कि गलवान संघर्ष के दो साल पूरे हो चुके हैं और सीमा पर तनाव अभी भी बरकरार है। दोस्तों, आपको बताऊँगा कि दो साल बाद सीमा पर क्या हालात हैं, लेकिन पहले उस गलवान संघर्ष की संक्षेप में आपको जानकारी दे देता हूँ, जिसने भारत को एक बड़ी सीख दी थी। गलवान संघर्ष के भरे नहीं है जख्म, चीन की कायराना हरकत की अभी भी टीस। दोस्तों, उन्नीस सौ छियानवे में द्विपक्षीय समझौते के तहत दोनों देश शांतिकाल के दौरान सीमा पर बंदूकों का इस्तेमाल नहीं करने पर सहमत हुए थे, लेकिन चीन ने गलवान घाटी में भारतीय सेना के गश्ती दल पर सूर्यास्त के बाद घात लगाकर हमला कर इस समझौते को तोड़ दिया था। दरअसल पीएलए ने LAC के भारत की ओर टेंट और एक चेक पोस्ट लगाया था, लेकिन एक समझौते के बाद वो वापस जाने के लिए तैयार हो गए। हालाँकि 15 जून की रात को मामला गर्मा गया, जिससे पाँच घंटे तक टकराव हुआ। चीनी सैनिकों ने लोहे के रॉड और धातु के बने कंटीले तारों से भारतीय सैनिकों पर हमला किया था। हालाँकि भारतीय सैनिकों ने भी जबरदस्त मुकाबला किया और निहत्थे ही बड़ी संख्या में चीनी सैनिकों को मार गिराया। गलवान झड़प में भारतीय सेना के 20 जवान शहीद हुए, लेकिन चीन ने अपने हताहत सैनिकों की संख्या छिपाए रखी। चीनी हताहतों की पहली स्वीकृत घटना के आठ महीने बाद मार्च 2021 में हुई। हालाँकि ऑस्ट्रेलियाई वेबसाइट क्लैक्सन ने कहा कि कम से कम 38 पीएलए सैनिक नदी में डूब गए थे। अमेरिकी खुफिया एजेंसी के मुताबिक इस झड़प में चीन के 35 सैनिक मारे गए। वहीं रूस की सरकारी न्यूज एजेंसी तास ने मारे गए चीनी सैनिकों की संख्या को 45 बताया था। गलवान झड़प के आठ महीने के बाद चीन ने मरणोपरांत पुरस्कार देने के बहाने चार सैनिकों की मौत का खुलासा किया था। हालाँकि इसमें कोई आश्चर्य नहीं होना चाहिए, चीनी कम्युनिस्ट पार्टी शायद ही कभी पूरी सच्चाई का खुलासा करती है। चीन ने भारत के साथ उन्नीस सौ बासठ के युद्ध में मारे गए चीनी सैनिकों की संख्या का खुलासा तीन दशक बाद उन्नीस सौ चौरानवे में किया। तब भी कम्युनिस्ट पार्टी ने सैनिकों की मौत का आंकड़ा काफी कम करके बताया। दोस्तों, आज इस संघर्ष को दो साल पूरे हो चुके हैं, लेकिन अभी तक ये विवाद सुलझा नहीं है। गलवान संघर्ष के दो साल पूरे, तब से अब कितने बदले हालात, सीमा विवाद को क्यों नहीं सुलझा रहा चीन? दोस्तों, लद्दाख की गलवान घाटी में भारतीय और चीनी सैनिकों के बीच हुई सबसे घातक झड़प के दो साल पूरे हो चुके हैं, लेकिन संघर्ष का समाधान अभी भी दूर की कौड़ी की तरह लगता है। 45 सालों में दोनों देशों के सैनिकों के बीच यह सबसे बड़ा खूनी संघर्ष था। गलवान झड़पों के बाद से अब तक भारतीय सेना और चीनी पीपल्स लिबरेशन आर्मी के बीच 15 दौर की बातचीत हो चुकी है। सोलहवें दौर की बातचीत जून में होनी तय हुई है, लेकिन अभी तक गतिरोध हल नहीं हो सका है। 15 जून 2020 से दोनों देशों के संबंधों में उतार चढ़ाव कायम है। दोनों पक्षों के बीच इस तरह की झड़प 1975 के बाद नहीं हुई थी। सीमा पर चीनी सैनिकों के निरंतर नियमों के उल्लंघन और असहमति के कारण यह खूनी संघर्ष हुआ था। अब तक कई दौर की बातचीत हो चुकी है। विश्वास की कमी संबंधों की मरम्मत में सबसे बड़ी बाधा रही है। वार्ता के कारण दोनों पक्षों द्वारा गलवान, पेंगोंग झील और गोगरा पेट्रोलिंग पॉइंट सत्रह ए के सैनिकों को वापस ले लिया गया है, लेकिन यथास्थिति में कोई सुधार नहीं हुआ है।
LAC के पास चीन द्वारा सैन्य बुनियादी ढांचे को मजबूत करना भारत की चिंताओं को और बढ़ा रहा है। प्रशांत क्षेत्र में अमेरिकी सेना के commanding general general Charles A Flynn ने भी इसकी पुष्टि की, जिन्होंने हाल ही में दिल्ली की यात्रा के दौरान अपनी चिंता जाहिर की थी। थल सेना प्रमुख जनरल मनोज पांडे ने भी कहा है कि हमने नोटिस किया है कि चीन की मंशा सीमा विवाद को जीवित रखने की रही है। चीन की ओर से मिल रहे संकेत बता रहे हैं कि पड़ोसी देश सीमा पर कोई नया तनाव नहीं चाहता है, लेकिन वो इस मुद्दे को तुरंत हल करने का भी इच्छुक नहीं है। दोस्तों, आपको बता दूं कि पूरी लद्दाख में सीमा विवाद का हल भारत और चीन बातचीत के जरिए निकालने में लगे हैं, लेकिन स्थिति को लेकर भारत का आकलन है कि चीन इस विवाद को जल्दी सुलझाने के मूड में नहीं है। ऐसे में भारत ने जोर देकर कहा है कि चीन के साथ सामान्य संबंध बहाल करने के लिए LAC पर स्थिति में सुधार करना महत्वपूर्ण था। हालांकि सेना प्रमुख ने माना है दोनों पक्षों के कोर कमांडरों के बीच बातचीत से विवाद से जुड़े मुद्दों को हल किया गया है। हॉट स्प्रिंग्स, देपसांग मैदान और डेमचौक जैसे क्षेत्रों का जिक्र करते हुए सेना प्रमुख ने उम्मीद जताई है कि यहां से जुड़े विवाद को भी बातचीत के जरिए सुलझाया जा सकता है। सेना प्रमुख ने कहा है कि अच्छा है कि हम एक दूसरे से बातचीत का समाधान ढूंढ रहे हैं, लेकिन चीन की ओर से लगातार यही कहा जाता रहा है कि सीमा मुद्दे के कारण दोनों पक्ष तत्काल किसी समझौते पर नहीं पहुंच पाएंगे। जानकारों का कहना है कि भारत और चीन में से कोई भी पक्ष सीमा मुद्दे के व्यापक समाधान की तलाश में एक दूसरे के इरादे पर विश्वास नहीं करता है और यही वजह है कि चीनी पक्ष के विवाद के कुछ मुद्दों को दूर करने के लिए अपनी मूल स्थिति में वापस लाने के बावजूद इस बात पर कोई गारंटी नहीं है कि LAC पर उसके बाद माहौल शांत रहेगा कि नहीं। फिलहाल चीन घरेलू मुद्दों से निपटने पर ज्यादा ध्यान दे रहा है। दोस्तों, भारत ने कोरोना संकट के बावजूद अपनी आर्थिक और कूटनीतिक ताकत का लोहा मनवाया है। यही कारण है कि चीन जैसे अड़ियल देश भी भारत के साथ पंद्रह दौर की सैन्य बातचीत कर चुका है। इतना ही नहीं, एक दो जगहों को छोड़कर अधिकतर स्थानों से दोनों देशों की सेनाएं पीछे भी हट चुकी हैं। एससीओ, यूएन, ब्रिक्स और सार्क जैसे मंचों पर भी भारत ने अपनी कूटनीति का डंका बजाया है। भारत से इंफॉर्मेशन वॉरफेयर में इस्तेमाल किए जाने वाले सैकड़ों चीनी ऐप्स और वेबसाइट पर प्रतिबंध लगाया जा चुका है। भारत में बड़े पैमाने पर चीनी विरोधी भावना भी घर कर चुकी है। ऐसे में आपसी विश्वास को कायम करने में चीन को कई साल का वक्त लग सकता है। इसी को देखते हुए भारत ने सीमा पर अपनी तैयारी को काफी मजबूत कर लिया है, जिससे जरूरत पड़ने पर उसे माकूल जवाब दिया जा सके। सीमा पर भारत की जबरदस्त किलेबंदी, चीन की हिमाकत अब उसे पड़ेगी भारी। दोस्तों, गलवान में भारत और चीन के बीच सैन्य झड़प को हुए दो साल बीत चुके हैं। इन दो सालों के दौरान भारतीय सेना ने लद्दाख से लेकर अरुणाचल प्रदेश तक जबरदस्त किलेबंदी कर दी है। LAC पर कई जगह तो ऐसे भी हैं जहां भारतीय सेना चीन की तुलना में फायदे में है। जिन जगहों पर पेट्रोलिंग पिछले कई साल से बंद थी, उन्हें भी शुरू किया जा चुका है। भारत ने वैश्विक महामारी और मुश्किल भू राजनीतिक हालात के बावजूद अपनी सैन्य तैयारी को चुस्त दुरुस्त बनाए रखा है।
रूस से S four hundred missile system, America से अपाचे और चिनूक, फ्रांस से रफाल और स्वीडन से Airbus C two ninety five transport aircraft जैसी बड़ी बड़ी डील खुद को चीन के मुकाबला करने के लिए तैयार कर लिया है। ऐसे में सवाल उठ रहे हैं कि चीन ने लद्दाख और गलवान में भारत को छेड़कर कहीं बड़ी गलती तो नहीं कर दी। चीन के साथ लगी सीमा पर पिछले दो दशकों में जितना काम नहीं हुआ, उतना पिछले दो सालों में किया जा चुका है। सरकार ने भी सेना की हर मांग को बखूबी पूरा किया है। राजनीतिक इच्छा शक्ति और कुशल सैन्य निर्देशन के कारण सीमा पर शायद ही ऐसी कोई जगह बची है जहां भारतीय सेना की मौजूदगी नहीं है। इतना ही नहीं, सेना को ऑन द स्पॉट निर्णय लेने की भी खुली छूट है। थल सेना, वायुसेना और नौसेना के आपात खरीद बजट में भी जबरदस्त इजाफा किया गया है। नए नए rifle, air defence system, air to ground bomb, attack और ट्रांसपोर्ट हेलीकॉप्टर, लड़ाकू विमान की विदेशों से खरीद की गई है। वहीं मेक इन इंडिया के तहत मिसाइलें, टैंक, तोप, एटीवी जैसे हथियार और उपकरणों का स्वदेश में ही निर्माण किया जा रहा है, जिससे भारत की स्थिति सीमा पर लगातार मजबूत होती जा रही है। यही नहीं, अंतर्राष्ट्रीय मामले में भी भारत ने चीन को काफी पीछे छोड़ दिया है। अब हर बड़े मुद्दे पर दुनिया भारत की तरफ देखती है, उसकी राय लेती है और चीन को दरकिनार कर दिया जाता है। यही कारण है कि नेपाल, श्रीलंका से चीन धीरे धीरे आउट होने लगा है और बांग्लादेश भी उसकी पकड़ से बाहर निकल रहा है। एक समय था जब इन देशों पर चीन का प्रभाव बहुत ज्यादा हो गया था। भारत को चीन ने वहां से लगभग आउट कर दिया था, लेकिन pm modi ने ऐसी चाल चली कि ड्रैगन धड़ाम हो गया और दुनिया में भारत का डंका बजने लगा। दोस्तों, कहने में गुरेज नहीं कि pm modi ने जब से देश की बागडोर संभाली है, उसके सितारे बुलंदियों को छू रहे हैं। इससे एक तरफ जहां हिंदुस्तान का मान बढ़ा है, वहीं चीन और पाकिस्तान के सितारे गर्दिश में चले गए हैं।